हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। एक बहुत ही अच्छी क्वेरी है मेरे पास और मुझे लगा कि सबके साथ शेयर करनी चाहिए। हम सभी के डाउट हो सकते हैं, कभी ना कभी हम लोगों के मन में आती है ये बात कि DA PA या DR important है या फिर हमारे पास Traffic वाली साइट है तो वो उसकी ज़्यादा वैल्यू है। तो अगर आप क्लाइंट्स के साथ काम कर रहे हो या कुछ भी, तो आपको देखना है आपकी जो Traffic वाली साइट है वो हमेशा वैल्यूएबल है। जो अच्छा SEO करता होगा बंदा वो हमेशा इंपॉर्टेंस देगा Traffic वाली साइट को। वो नहीं देखेगा कि आपकी साइट का DA कम है और Traffic ज़्यादा है तो वो आपको रिजेक्ट कर दे या फिर आपकी साइट को अवॉइड कर दे, वो आपकी साइट पे गेस्ट पोस्ट करेगा। साथ में अगर आ, कोई कंपनी है उसने अपना एक सेट कर रखा है कि हमें इतने DA की साइट्स चाहिए और इतना Traffic होना चाहिए, तो ये हो सकता है, लेकिन वहाँ पे भी वो Traffic को इम्पोर्टेंस दे रहे होंगे। अगर उन्होंने सेट किया है 20 DA होना चाहिए और 10,000 से ऊपर Traffic होना चाहिए, अब यहाँ पे अगर आपके पास Traffic 50,000 है और DA आपका 15 भी है तो भी आपके पास वो गेस्ट पोस्ट आएगा, वो क्लाइंट आएगा, क्योंकि उसको पता है कि आप मेहनत कर रहे हो अपनी साइट पे तभी ये 50,000 का Traffic लेके आ पा रहे हो, आपकी साइट की क्वालिटी है, मेंटेन कर रहे हो आप। और अगर कोई बंदा ऐसा होगा जिसका SEO इतना ज़्यादा परफेक्ट नहीं है या फिर उसकी नज़रों में Traffic की वैल्यू नहीं है, तो फिर वो आ, सिर्फ अपने स्पैम वगैरह मतलब बैकलिंक्स को बढ़ाने पे ध्यान दे रहा है, वो नहीं ध्यान दे रहा कि उसकी रैंकिंग इतनी ज़्यादा अच्छे से आ पाए गूगल में या नहीं। क्योंकि मैं अगर किसी उस क्लाइंट की guest posting कर रहा हूँ तो मैं ध्यान दूंगा कि अगर मेरे को Traffic वाली साइट्स मिल रही हैं तो मेरे लिए वो इम्पोर्टेंट है। मेरे को ये फिर मैटर नहीं करेगा कि DA कितना है या DAR कितना है, PA कितना है। और बहुत सारे क्लाइंट्स के अलग अलग मैट्रिक्स होते हैं, अलग अलग इंपॉर्टेंस देते हैं वो लोग। तो आपको Traffic पे ध्यान देना है, अपने गूगल के अकॉर्डिंग भी आप काम करो। ऐसा नहीं है कि DA के पीछे पड़ जाओ और उसी को ही बढ़ाने में लगे रहो। आप क्वालिटी को मेंटेन करो अपनी साइट की।